तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपको EXERCISE SELECTION कैसे करना है when you are building your own workout. तो सबसे पहली चीज़ ये आएगी इसमें कि आपका जो फिटनेस गोल है उसके साथ मैच होना चाहिए आपका EXERCISE SELECTION का पूरा क्राइटेरिया। मतलब अगर आपको बॉडी बिल्डिंग करनी है तो उसके हिसाब से आपको EXERCISE सेलेक्ट करनी है, अगर आपको पावर लिफ्टिंग करनी है, वेट लिफ्टिंग करनी है, अगर आप एक बिगिनर हैं, इंटरमीडिएट है, एडवांस लेवल के एथलीट है तो उसके हिसाब से आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप वेट लिफ्टर बनना चाहते हैं तो वेट लिफ्टिंग के लिए आपको क्लीन और जर्क और स्नैच से रिलेटेड आपको चीज़ें करनी पड़ेगी और बाकी सब चीज़ें आप एक्सेसरी मूवमेंट्स पर रख सकते हैं। अगर आपको बॉडी बिल्डिंग करनी है तो आपको आइसोलेशन मूवमेंट्स और कंपाउंड मूवमेंट्स का एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा। पावर लिफ्टिंग करनी है तो स्क्वाट, बेंच प्रेस और डेडलिफ्ट पे ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। डिपेंड करता है कि आपका गोल क्या है, उसके बेसिस पे आपको एक्सरसाइजेस चूज करनी है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब आप सेलेक्ट कर रहे हैं एक्सरसाइज आपकी कोई भी हो, कैसी भी हो, उसमें आपको प्रोग्रेसिव ओवरलोड की पॉसिबिलिटी का ध्यान रखना पड़ेगा। मतलब उस एक्सरसाइज में ये पॉसिबिलिटी होनी चाहिए या तो आप उसमें वेट बढ़ा सकें, या तो आप सेट इंक्लूड कर सकें एक्स्ट्रा, या तो आप रेप्स बढ़ा सकें। तो ऐसी एक्सरसाइजेस चूज़ करनी है आपको प्रोग्रेसिव ओवरलोड जिसमें हो सके। थर्ड चीज़ है इंडिविजुअलाइजेशन, मतलब आपके लिए इंडिविजुअल कोई workout plan या कोई पर्टिकुलर एक्सरसाइज मोबिलिटी या आपकी flexibility में इशू तो क्रिएट नहीं कर रही है। देखो करंट लेवल आपकी मोबिलिटी या flexibility कैसी है वो आपको देखना पड़ेगा, उसके हिसाब से आपको एक्सरसाइज डिज़ाइन करनी पड़ेगी। तो मैंने एक वीडियो बनाई है फंक्शनल मूवमेंट स्क्रीनिंग पे, वो आप वीडियो देख सकते हैं, यहाँ पर आई बटन में आ जाएगी। उसके बेसिस पे आपको समझ आ जाएगा कि आपकी बॉडी कितना केपेबल है। नेक्स्ट आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि वेरिएशन की कैपेसिटी है या नहीं है उस पर। अब देखो वेरिएशन मेरे लिए बहुत बड़ा नंबर नहीं है, मैं बेंच प्रेस साल बाय साल कर सकता हूँ एवरी सिंगल ईयर, बट कुछ लोग बोर हो जाते हैं। तो वेरिएशन आपको रखना है नहीं रखना है आपकी पर्सनल चॉइस है, बट आप सेम एक्सरसाइजेस करते हो और as long as you are progressively overloading that, मतलब रेप्स बढ़ा रहे हो या तो वेट बढ़ा रहे हो या तो सेट्स बढ़ा रहे हो, तो आपको प्रोग्रेस होगी ही होगी। नेक्स्ट है फिर एक इंपॉर्टेंट चीज़ बैलेंस। अब बैलेंस से मेरा मतलब यहाँ पे ये है कि फिजिकल बैलेंस नहीं बोल रहा हूँ कि बॉडी बैलेंस बना पा रही है नहीं बना पा रही। बैलेंस का मतलब ये है कि आपकी लाइफस्टाइल के अंदर आप जो एक्सरसाइज सेलेक्ट कर रहे हो उनका बैलेंस कितना है। अगर आपकी लाइफस्टाइल ऐसी है या आपकी जॉब ऐसी है जिसमें फिजिकल लेबर बहुत ज़्यादा है तो आप कोशिश करें वो एक्सरसाइजेज यूज़ करें जिसमें बहुत ज़्यादा फिजिकल टैक्सिंग नहीं हो, ताकि आप एक्सरसाइज रेगुलर लॉन्ग टर्म तक कर सको। अगर आप ऐसी एक्सरसाइज चूज़ करते हो जिस पे, जिससे रिकवर करना आपके लिए थोड़ा मुश्किल होगा तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी आपकी day to day lifestyle maintain करने में या बाकी सारी चीज़ें करने में। सो प्लीज़ मेक श्योर कि आप ऐसी एक्सरसाइजेस चूज़ कर रहे हो या ऐसी एक्सरसाइजेस सेलेक्ट कर रहे हो जिसमें आप थोड़ा बैलेंस बना सको लाइफस्टाइल के साथ और आपकी करंट जो जॉब है उसके साथ। सो बैलेंस बनाना बहुत ज़रूरी है, तो ये भी पॉइंट मैंने इसमें रखा है। फिर नेक्स्ट टॉपिक है रेस्ट एंड रिकवरी। देखो सबकी बॉडी की रिकवरी रेट अलग-अलग होती है, तो मेरे कहने का मतलब इससे ये है कि मैंने लोगों को तीन बार लेग्स करते हुए देखा है विदाउट पेन, मैंने लोगों को एक बार लेग्स करते हुए देखा है जो कि रिकवर नहीं करते दस-दस दिन तक। सो फॉर एग्जाम्पल मेरा एग्जाम्पल ही ले लो आप कि मैं दस दिन में एक बार ही डेडलिफ्ट कर सकता हूँ कन्वेंशनल डेडलिफ्ट, क्योंकि मेरी लोअर बैक और स्पाइनल इरेक्टर्स इतने ज़्यादा फायर्ड अप हो जाते हैं कि मुझे दस दिन लगते हैं रिकवर होने में। तो मैं दस से बारह दिन में एक डेडलिफ्ट का सेशन कर सकता हूँ। उसकी जगह अगर मैं रोमेनियन डेडलिफ्ट करूँ जो कि हैमस्ट्रिंग पे मेरा थोड़ा फोकस ज़्यादा डालती है, तो मैं उसको वीक में दो बार भी कर सकता हूँ। तो मैंने EXERCISE इसलिए चेंज करी कन्वेंशनल से रोमेनियन, because मुझे काफ़ी हद तक बेनिफिट्स रोमेनियन से कन्वेंशनल वाले मिल रहे थे स्पाइनल इरेक्टर्स पे, और हैमस्ट्रिंग बायस्ड भी मूवमेंट मिल रहा था जो कि मेरा करंट गोल था उस टाइम पे, और रिकवरी भी हो रही थी। तो रेस्ट एंड रिकवरी देख के आपको पता पड़ेगा कि सिलेक्शन क्या-क्या करना है, और रेस्ट और रिकवरी के हिसाब से आपको चीज़ें चेंज भी करनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल आपने एक workout रूटीन अभी चालू किया, हो सकता है कि आप दो महीने बाद कंसिडर करो कि यार मेरे को लेग्स रिकवर हो ही नहीं रहे या मेरा चेस्ट रिकवर ही नहीं हो रहा, चेस्ट बहुत दर्द होता है, तो you can switch out exercises और EXERCISE SELECTION आप थोड़ा चेंज कर सकते हैं अपना। ज़रूरी नहीं है कि आपने अभी जो EXERCISE सेलेक्ट कर ली आप उसको ही करते जाओ। अगर आपको डिस्कम्फर्ट फील हो रहा है या आप रिकवर नहीं कर पा रहे तो आप EXERCISE चेंज करके देखो, हो सकता है आपके लिए कुछ और सूटेबल EXERCISE हो। ज़रूरी नहीं है कि जो इंटरनेट पे बता रहे हैं या जो रूल बुक में लिखा है वही EXERCISES आपको करनी है। बस बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं कुछ, वो फॉलो करोगे तो बॉडी आपकी ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। फिर नेक्स्ट बात है अडेप्टेशन। आपकी बॉडी कितना जल्दी अडेप्ट करेगी। फॉर एग्जांपल वेट लिफ्टिंग आप चालू कर रहे हैं, क्लीन जर्क और स्नैच आपको सीखनी है, तो उसको अडेप्ट करना बहुत मुश्किल है क्योंकि बहुत बड़ा मूवमेंट है, बहुत कॉम्प्लेक्स मूवमेंट है, तो उसमें छः से आठ महीने भी लग जाएंगे आपको छोटी-छोटी EXERCISES या पार्ट सीख के वहाँ तक पहुँचने में। तो अगर आप इतना अडेप्टेशन करने के लिए तैयार हो तभी करना ये सब चीज़ें, नहीं तो आपको बेसिक पुश पुल लेग्स या single body part, double body part, upper body lower body split, कोई भी स्प्लिट चलेगा, और EXERCISE SELECTION भी आप कोई भी ज़्यादातर कॉम्प्लेक्सिटी नहीं चाहिए। लेकिन अगर आपको अडेप्टेशन चाहिए कि आपको क्लीन और जर्क और पावर और क्लीन और जर्क करना है और स्नैच करना है या आपको पावर लिफ्टिंग करनी है, पावर लिफ्टिंग के लिए हैवी लोड्स उठाने पड़ेंगे। लेकिन बॉडी बिल्डिंग में ऐसा कोई रूल नहीं है, आप पाँच किलो से भी अच्छे खासे रेप्स करते हैं या फेलियर तक जाते हैं तो आपकी बॉडी चेंज होगी ही होगी। सो डिपेंड करता है आपका गोल क्या है, उस हिसाब से आपको चूज़ करना है, और उसके हिसाब से आपको ये भी दिमाग में याद रखना है कि आपका अडेप्टेशन कितना जल्दी होगा और आप EXERCISE कैसे चेंज कर सकते हैं इन द फ्यूचर, ताकि फ्यूचर अडेप्टेशन भी जल्दी हो। फिर नेक्स्ट चीज़ है सेफ्टी। ऐसी EXERCISES चूज़ करना जो सेफ हो। अब आपने देखी होगी इंटरनेट पे जोकर वाली EXERCISE भी होती है कि बोसू बॉल पे या फिर आपकी स्विस बॉल पे खड़े होकर सिंगल लेग स्क्वाट कर रहा है डंबल लेके बंदा, वो EXERCISE दिखने में अच्छी लगती है बट प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है ज़्यादातर लोगों के लिए, और उसका कोई बेनिफिट ज़्यादा है भी नहीं। और कुछ लोग कैलिस्थेनिक्स को बहुत ज़्यादा बोलते हैं कि हमको ट्राई करना, हमको ट्राई करना है। भाई आप 115 किलो के हो, आपसे एक पुशअप नहीं होती, तो आप स्टार्टिंग में कैलिस्थेनिक्स नहीं कर पाओगे, आपको बहुत टाइम लगेगा। तो किसी भी चीज़ को वर्शिप करने से पहले ये देख लो कि करंट कंडीशन में वो सेफ है कि नहीं है। तो सेफ्टी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट मेजर रीज़न है कि आपको EXERCISE सेलेक्ट कैसे करनी है। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे एफिशिएंसी की। अब एफिशिएंसी में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एफिशिएंसी का मतलब यहाँ पे है रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो और fatigue to reward ratio. Risk to reward ratio का मतलब क्या है कि आप किस EXERCISE में कितना रिस्क ले रहे हो और आपको इन रिटर्न रिजल्ट कितने मिलेंगे उससे।
For example single leg squat में काफ़ी रिस्क है, आप गिर सकते हो, आपको लग सकती है, लेकिन नॉर्मल बारबल बैक स्क्वाट में रिस्क थोड़ा कम है और उससे भी कम रिस्क है हैक स्क्वाट में या मशीन पे किसी में स्क्वाट करना सेफली। तो आपको रिवॉर्ड भी ठीक ठाक मिल रहा है और रिस्क भी उतना है। अब ये आपके ऊपर है या आपके जो स्पोर्ट है या आपको जो चीज़ सीखनी है उस पर डिपेंड करता है कि रिस्क टू रिवॉर्ड कैसा रहेगा रेशियो। अगर आपको पावर लिफ्टिंग करनी है तो आपको बारबल बैक स्क्वाट करनी ही पड़ेगी, जिसमें रिस्क थोड़ा है लेकिन बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं है। लेकिन आप सिंगल लेग स्क्वाट करोगे आ, कहीं किले विले पे जाके हाइट पे, तो रिस्क बहुत ज़्यादा है और रिवॉर्ड क्या है, इंटरनेट पे फेम। तो थोड़ा सा दिमाग रखो कि सिंगल लेग स्क्वाट सीखनी है, सेफ जगह पे सीखो। बट हाँ, ये चीज़ याद रखना कि आपको रिस्क रिवॉर्ड रेशियो का हमेशा ध्यान रखना है कि आपको फटीग कितनी हो रही है, आपको रिजल्ट कितने मिलेंगे और इंजरी के चांसेस क्या हैं। अब फटीग टू रिवॉर्ड रेशियो का मतलब मेरा क्या है, कोई ऐसी एक्सरसाइज हो जैसे ड्रॉप सेट, सुपर सेट बहुत सारे हों जिसमें आपको फटीग बहुत डेवलप होगी, मतलब मसल ब्रेकडाउन बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन रिवॉर्ड क्या मिला वो चीज़ है। मतलब लोग करते हैं ना एक एक घंटा डेढ़ डेढ़ घंटा कार्डियो करते हैं, फ़ायदा क्या है उसका अगर अगर आपका इन दी एंड मसल लॉस ही हो रहा है तो। तो फटीग और रिवॉर्ड का रेशियो भी आपको ध्यान में होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप बिना सोचे समझे पहले जा रहे हो, कुछ भी करे जा रहे हो, ये नहीं करना है आपको। और एफिशिएंसी का एक और मतलब है कि टाइमिंग, आप 45 मिनट से एक घंटे के अंदर अगर वर्कआउट करके घर जाना चाहते हैं तो ऐसी एक्सरसाइज चूज़ करनी है जो कि एफिशिएंट हो और उन दिन पे वो एक्सरसाइज करनी है जिस दिन ज़्यादातर लोग वो नहीं कर रहे। तो आप सेम दिन पे जाके सेम चीज़ें करोगे ना, जिस दिन सब लोग सब कर रहे हैं, तो टाइम भी ज़्यादा वेस्ट होगा और एफिशिएंट नहीं रहेगा वर्कआउट। तो EXERCISE SELECTION एफिशिएंटली करनी है और डेज भी सेलेक्ट ऐसे ही करने हैं ताकि रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो सही रहे। सेकंड, फटीग आपको ज़्यादा नहीं हो। थर्ड, आपका टाइम वेस्ट नहीं हो जिम में जाकर। So this was it. I hope मैंने सारे पॉइंट्स कवर कर लिए जितने मेरे दिमाग में आए। आई होप सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। And if you like my videos please follow me for more content and subscribe to the channel. और अगर आपको देखना है तो आप ये वीडियोज़ और देख सकते हैं। Thank you for watching, have a nice day. I will see you in the next one. Bye bye.